हेलो फ्रेंड्स, हम लोग पढ़ रहे हैं khanij sansadhan, और khanij sansadhan में पिछले वाले वीडियो में हमने दो तरह के khanij sansadhan पढ़ लिए, dhatvik or adhatvik. क्योंकि खनिज जो है वो तीन तरह से कैटेगराइज मुख्यतः किए गए थे, जिसमें से dhatvik, अधात्विक और urja khanij. तो आज का अपना जो टॉपिक रहेगा वो रहेगा urja khanij. जो खनिजों का डिवाइडेशन है तो उसमें जो dhatvik khanij है तो dhatvik में भी हालांकि लौह और अलौह में उसको डिवाइड कर दिया जाता है। और तीसरा यहाँ पर जो अपना मुख्य पार्ट था वो था urja khanij. तो urja khanij में हम पहला जो इसका पोर्शन है कोयला, उसको पढ़ने वाले हैं। आगे हम जो पढ़ेंगे पेट्रोलियम भी पढ़ेंगे और जो गैस है उसको भी पढ़ेंगे, नेचुरल गैस है। तो यहाँ पर पहले हम देखिए बात करते हैं कोयला की। तो कोयला दरअसल है क्या? कोयला एक जीवाश्म ईंधन है। क्योंकि बहुत समय पहले जो पृथ्वी में पेड़ थे उसमें उथल पुथल के कारण वो दब गए और बाद में वो कोयला के रूप में ट्रांसफॉर्म हो गया, क्योंकि बहुत सारा उनमें दाब पड़ा, ताप पड़ा, तो उस वजह से ये कोयला के रूप में हमें कन्वर्ट होके आज मिल रहे हैं, जिसका हम ईंधन के रूप में उपयोग कर रहे हैं। तो कोयला देखिए, भारत में प्रथम जो कोयला खान खोदी गई थी वो खोदी गई थी रानीगंज, और रानीगंज जो है वो दामोदर नदी के तट पर स्थित है। तो रानीगंज भारत में कोयला की पहली खदान थी। भारत में कोयला के कुल संचित भंडार की दृष्टि से अगर देखा जाए तो संपन्न राज्य ये जो कि एक गणना आई थी 2020 में, तो इसमें से कौन से हैं देखिए कि झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल एवं मध्य प्रदेश। इसमें कोयला का काफ़ी बड़ा भंडार यहाँ पर मिलता है। और देखिए ये वाला जो बेल्ट ही है पूरा कि झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल और मध्य प्रदेश, ये जो पूरा एक प्रकार से बेल्ट है, यहाँ पर कोयला काफ़ी बड़ी मात्रा में हमें मिलता भी है। भारत में कोयला के उत्पादन की दृष्टि से 2019-20 के हिसाब से जब देखा जाए तो वहाँ पर देखिए कौन था, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, झारखंड, मध्य प्रदेश और तेलंगाना। ये koyla utpadan की दृष्टि से 2019-20 के इसमें से आंकड़े थे। भारत के शैल तंत्रों में कोयला निचयों यानी डिपॉजिट्स का प्रमुख जो स्रोत है वो है गोंडवाना तंत्र। मतलब कि जो देखिए चट्टानों के बारे में हम जब शुरू में इसी जब हम khanij sansadhan पढ़ रहे थे तो हमने शैल तंत्र की बात की थी थोड़ा सा। तो शैल तंत्र में हमने देखा था कि जैसे धारवाड़ है, कुड़प्पा है, विंध्यन है, तो इसी प्रकार से एक गोंडवाना शैल क्रम होता है। तो गोंडवाना शैल क्रम में ही हमारे भारत का मुख्यतः कोयला इसी क्षेत्र में पाया, पाया जाता है। तो गोंडवाना तंत्र जो कि एक शैल का प्रकार है, तो यहाँ पर ही कोयला क्या है, पाया जाता है। भारतीय कोयले का अभिलक्षण है, तो भाई भारतीय जो कोयला है इसका अभिलक्षण क्या है कि उच्च भस्म अंश और निम्न सल्फर अंश। इसका मतलब ये है कि देखिए भारतीय कोयला जो है इसमें जो अधिकांशतः कोयला है वो बहुत ही अच्छी क्वालिटी का कोयला नहीं है। तो उच्च भस्म अंश, भस्म का मतलब है राख, जैसे कि जब इसको मतलब जलाया जाता है तो इसमें से राख जो है वो ज़्यादा निकलती है।
भारत के शैल समूहों में से गोंडवाना शैलों को सबसे महत्वपूर्ण मानने के लिए उपयुक्त तर्क क्या है? तो देखिए गोंडवाना जो है, हमने जान अभी पहले भी देखा कि गोंडवाना मुख्यतः क्या है कि कोयले के लिए विशेष सोर्स है गोंडवाना तंत्र जो है। तो इसमें से भारत का जो 90% कोयला है ये इसी तंत्र में यानी कि गोंडवाना शैल क्रम जो है इसमें पाया जाता है। प्राप्त जानकारी की वर्तमान स्थिति और संसाधन स्थिति को देखते हुए भारत 30 वर्ष तक आत्मनिर्भर रहेगा। कोककारी कोयला, देखिए कोककारी कोयला का उपयोग हम दूसरे जो हमें मेटल्स बनाने हैं उसके लिए हम उपयोग करते हैं, और कोककारी कोयला चूँकि इतना ज़्यादा नहीं है भारत में, तो हम कब तक इसको, इसको प्राप्त कर सकते हैं या कब तक हमारे पास रहेगा, तो लगभग 30 साल तक के लिए ये हमारे पास है। और इसीलिए हमें कुछ कोयला जो कि ज़्यादा उपयोगी है उसको बाहर से भी क्या करना पड़ेगा, हमें आयात करना पड़ेगा। छोटा नागपुर औद्योगिक क्षेत्र का विकास संबंधित हुआ है, तो छोटा नागपुर वाला जो पठार है यहाँ का जो औद्योगिक विकास हुआ है तो उसका मुख्य कारण है कि ये कोयला की खोज, यानी कि कोयला उसके पास में है, तो वहाँ से जो भी संसा-, कोयला संसाधन यानी कि ऊर्जा संसाधन जो हमें चाहिए वो आसानी से उपलब्ध हो जाता है, तो वहाँ पर हम फैक्ट्री लगा सकते हैं। इसके साथ साथ में जैसे हमें इस्पात उद्योग लगाने हैं तो उसको भी हम यहाँ पर लगा सकते हैं। देश में कुल koyla utpadan में झारखंड की भागीदारी, तो 2019-20 के हिसाब से अगर देखा जाए तो ये 18.03% थी। वह राज्य जिसमें नामचिक नामफुक कोयला क्षेत्र अवस्थित है तो वो है अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश में नामचिक नामफुक कोयला क्षेत्र स्थित है। कोरबा कोयला क्षेत्र अवस्थित है, कोरबा कहाँ पे है? छत्तीसगढ़। तो छत्तीसगढ़ में कोरबा जगह जो है वो कोयला के लिए प्रसिद्ध है। यहाँ पर देखिए सूची एक सूची दो दी गई हैं, तो सूची एक में दिया गया है कोयला उत्पादक क्षेत्र और दूसरे उसमें दिया गया है कोयला की खदान। तो देखिए दामोदर घाटी, तो दामोदर घाटी में जो कोयला का जो खदान है वो कौन सी है? बराकर, है ना। बराकर जो कोयला की खदान है वो दामोदर घाटी क्षेत्र में है। सोन घाटी में कौन सी है? देखिए खदान सोन घाटी में है उमरिया खदान। इसके बाद गोदावरी घाटी में अगर देखें तो सिंगरेनी खदान, तो सिंगरेनी खदान गोदावरी से है। अगर यहीं पर हम महानदी घाटी की बात करें तो यहाँ पर तलचर क्षेत्र जो है खदान का वो आता है। तलचर प्रसिद्ध कोयला क्षेत्र है कहाँ का? उड़ीसा का। यानी कि तलचर हमने देखा कि महानदी घाटी का है ये, और महानदी घाटी <clears throat> जो प्रवाहित हो रही है, बह रही है जो नदी, ये उड़ीसा से बहती है, तो तलचर क्षेत्र यहीं पर स्थित है।
भारत के कोयला उत्पादन में छोटा नागपुर का योगदान कितना है? तो छोटा नागपुर का जो योगदान था फ्रेंड्स वो था चौंसठ प्रतिशत। तो ये 2019-20 के हिसाब से गणना जो आई थी उसके हिसाब से ये आंकड़ा दिया गया है। कोयला क्षेत्र में या कोयला क्षेत्र जिसमें कोयला भंडार सर्वाधिक है, तो कोयला क्षेत्र जहाँ पर देखिए कोयले का भंडार ज़्यादा है तो वो है देखिए झरिया और रानीगंज। झरिया और रानीगंज में कोयले का जो भंडार है वो काफ़ी ज़्यादा है। झरिया, जमशेदपुर, रांची एवं लोहरदगा में कहाँ पर कोयला की खदान है? तो यहाँ पर देखिए जो झरिया है झारखंड का, यहाँ पर कोयला की खदान उपस्थित है, यानी कोयला खाया है यहाँ पे, तो वहाँ पर खदान बना दी गई है। यहाँ पर देखिए कथन और कारण दिए गए हैं फ्रेंड्स। कथन दिया गया है लिग्नाइट निकृष्ट कोटि का कोयला है जिसमें कार्बन की मात्रा 35 से 40 प्रतिशत होती है। और कारण यहाँ पर दिया गया है फ्रेंड्स कि भारत में झारखंड लिग्नाइट का सर्वप्रमुख उत्पादन है। तो देखिए लिग्नाइट कोयले का सर्वप्रथम उत-, जो उत्पादक है वो झारखंड नहीं है। और यहाँ पर लिग्नाइट की दृष्टि से अगर देखा जाए तो जो कि कोयला में देखिए लिग्नाइट है, पीट है, एंथ्रेसाइट है, तो ये कोयला के एक प्रकार से प्रकार होते हैं। तो लिग्नाइट निकृष्ट कोटि का कोयला है, ये बहुत अच्छा कोटि का कोयला नहीं है, जिसमें कार्बन की मात्रा जो है वो सिर्फ कितनी होती है, 35 से 40 परसेंट होती है। देखिए कार्बन की मात्रा कोयले में जितनी ज़्यादा होगी वो उतनी ही उच्च क्वालिटी का कोयला हो, कोयला होता है। तो चूँकि लिग्नाइट में बहुत ही कम कार्बन है, यानी 35 से 40 परसेंट है, इसलिए ये निकृष्ट कोयला है। तो ये बात यहाँ पर क्या है, सही है। भारत में लिग्नाइट कोयले का सर्वाधिक जमाव पाया जाता है कहाँ पे, तमिलनाडु। तो देखिए तमिलनाडु जो क्षेत्र है यहाँ पर लिग्नाइट कोयला और एक और पीट कोयला भी आता है। तो लिग्नाइट और पीट ये तमिलनाडु क्षेत्र में काफ़ी पाए जाते हैं और ये निकृष्ट कोटि के कोयले होते हैं। भारत में लिग्नाइट कोयले का सबसे बड़ा क्षेत्र जो है ये देखिए नेवेली तमिलनाडु, यही कि मतलब जो तमिलनाडु का क्षेत्र है वहाँ पर ही जो लिग्नाइट कोयला है वो पाया जाता है। यहाँ पर देखिए कथन और कारण दिए गए हैं। तो कथन में दिया गया है कि कोयले का अंतर्राज्यीय परिवहन रेलवे द्वारा संपन्न किए जाने वाले परिवहन का एक प्रमुख घटक है। और यहाँ पर दूसरा दिया गया है कि बंगाल झारखंड कोयले की खदानें पश्चिमोत्तर राज्यों की कोयला आपूर्ति का प्रमुख स्रोत हैं। तो यहाँ पर देखिए ए आर दोनों सही हैं और यहाँ पर व्याख्या भी हो रही है, क्योंकि कोयला जो है काफ़ी ज़्यादा भारी होता है, तो इसको ट्रबल, अ, मतलब एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए जो रेलवे है ये बहुत ही सुविधाजनक वाहन मार्ग क्या करती है कि प्रोवाइड करती है। बिलासपुर प्रसिद्ध है कोयले के खनन के लिए, तो बिलासपुर जो है ये कोयला की खदान के लिए, कोयला खनन के लिए प्रसिद्ध है। सूची यहाँ पर दी गई है फ्रेंड्स, तो कोयला क्षेत्र और दूसरी तरफ राज्य।
करणपुरा, करणपुरा कहाँ का है? यह है झारखंड का कोयला क्षेत्र है। सिंगरैनी जो है ये तेलंगाना में है और निवेली तमिलनाडु में है। कोरबा जो है ये छत्तीसगढ़ का है। एक बार फिर से देखते हैं, करणपुरा झारखंड में है, सिंगरैनी तेलंगाना, नेवेली तमिलनाडु, कोरबा जो है ये छत्तीसगढ़ में है। <clears throat> कोयले के बृहद सुरक्षित भंडार होते हुए भी भारत मिलियन टन कोयले का आयात करता है, क्योंकि भारत के अधिकतर विद्युत संयंत्र यहाँ पर जो हैं वो कोयले से ही चलते हैं। इसलिए भारत में चूँकि अभी हमने देखा था कि 30 साल तक कोयला हमें कोककारी कोयला जो है वो प्राप्त होगा, इसके बाद नहीं होगा क्योंकि वो ख़त्म हो जाएगा। तो इस प्रकार से हम क्या करते हैं कि बाहर से कोयले का आयात करते हैं। तो बाहर बाहर से कोयला जो आयात होता है उसका एक कारण ये भी है कि हमारे यहाँ पर जो विद्युत संयंत्र लगे हैं तो वो अधिकांशतः कैसे चलते हैं, कोयले से चलते हैं। तो कोयले पर आधारित होने की वजह से मतलब देश में पर्याप्त मात्रा में कोयला नहीं है, इसलिए हमें बाहर से क्या करना है और मंगाना पड़ता है। इसके साथ साथ में देखिए इस्पात बनाने के लिए भी जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं जिनमें से कोक कोयला लगता है ना, कोककारी कोयला, तो कोककारी कोयला की आवश्यकता के लिए भी हमें क्या करना पड़ता है, बाहर से कोयला आयात करना पड़ता है। भारतीय कोयला उद्योग की समस्या क्या है कि निम्न कोटि का कोयला एवं कोयला संचलन में बाधा, धुलाई संसाधनों की उपयोग क्षमता में कमी और कोकिंग कोयला के आयात पर बढ़ती निर्भरता, ये भारत में कोयले की समस्या है। अब देखिए क्या है कि वही बात कि हमारे पास कोककारी कोयला कम है, अच्छी किस्म का कोयला कम है, तो इसलिए हमें बाहर से कोयला को क्या करना पड़ता है, आयात करना पड़ता है। कोयले का सर्वाधिक उपयोग किसमें किया जाता है, ऊर्जा उत्पादन में, यानी बिजली के उत्पादन में हम भारत में सबसे ज़्यादा कोयले का उपयोग कर रहे हैं। गोंडवाना युगीन कोयला के भंडार की दृष्टि से सर्वाधिक महत्वपूर्ण नदी घाटी कौन सी है, दामोदर घाटी। तो दामोदर नदी घाटी जो है ये कोयला के लिए बहुत महत्वपूर्ण है और गोंडवाना युगीन कोयला यानी कि गोंडवाना चट्टानों का जो कोयला है वो यहाँ पर काफ़ी मात्रा में हमें मिलता है। गुजरात, पश्चिम बंगाल, झारखंड एवं पुदुचेरी में से वह क्षेत्र जहाँ लिग्नाइट का प्रमुख भंडार है, तो लिग्नाइट का प्रमुख भंडार कहाँ पे है, ये है झारखंड में। यहाँ पर देखिए हमें सुमेलित करना है, तो एक तरफ दिया गया है कोयला क्षेत्र, दूसरी तरफ अवस्थिति। तलचर, तलचर कहाँ पे है, उड़ीसा है और इसकी अवस्थिति कहाँ है, महानदी घाटी में। कर्णपुरा झारखंड में है और झारखंड में कौन सी नदी, दामोदर घाटी में है। सिंगरौली की बात करें ये मध्य प्रदेश में है और ये सोन घाटी वाला जो क्षेत्र है यहाँ पर अवस्थित है। इसके बाद अगर सिंगरैनी की बात करें जो कि तेलंगाना में है, तो ये गोदावरी घाटी जो है ये तेलंगाना सिंगरैनी में हमें मिलती है।
पुनः देखिए यहाँ पर हमें एक तरफ क्षेत्र और दूसरी तरफ राज्य दिए गए हैं। कोयला क्षेत्र है हमारा राजमहल, और राजमहल जो है ये झारखंड में है। इसके बाद सोहागपुर मध्य प्रदेश में है, विश्रामपुर जो है ये छत्तीसगढ़ में है और रानीगंज जो है ये पश्चिम बंगाल में है। एक बार पुनः देखते हैं कि राजमहल झारखंड, सोहागपुर मध्य प्रदेश, बिलासपुर छत्तीसगढ़ और रानीगंज पश्चिम बंगाल का कोयला क्षेत्र है। कोयला क्षेत्र एक तरफ है, देखिए फिर से कि माकूम, माकूम कहाँ का है? असम का है, है ना। माकूम कोयला क्षेत्र असम का है। नामचिक अरुणाचल प्रदेश का है और गिरिडीह है झारखंड का है और सोहागपुर मध्य प्रदेश का है। पुनः देखिए माकूम जो है ये असम का है, नामचिक अरुणाचल प्रदेश, गिरिडीह झारखंड, सोहागपुर मध्य प्रदेश का कोयला क्षेत्र है। कोयला खदान है देखिए कौन सी? झिलमिली, तो झिलमिली कोयला खदान जो है ये है छत्तीसगढ़ की। इसके बाद कर्णपुरा कई बार आया, देखिए झारखंड का है। रामपुर हिनगिरी ये कहाँ का है? रामपुर हिनगिर जो है उड़ीसा का है और सोहागपुर मध्य प्रदेश का है। देखिए कई बार फिर से फिर से एक बार देखते हैं, झिलमिली छत्तीसगढ़, कर्णपुरा झारखंड, रामपुर हिनगिर ये है उड़ीसा का और सोहागपुर मध्य प्रदेश का कोयला क्षेत्र है। कोयला क्षेत्र यहाँ पर जो है रंगित घाटी, तो रंगित घाटी कोयला क्षेत्र कहाँ पे है? यह सिक्किम पे है ना। रंगित घाटी कोयला क्षेत्र सिक्किम। तंदूर कहाँ का है? तेलंगाना का। वरो जो है, वरोए ये है महाराष्ट्र का और ललमटिया जो है ये है झारखंड का। एक बार फिर से देखते हैं, रंगीत घाटी सिक्किम, तंदूर तेलंगाना, वरोए महाराष्ट्र, ललमटिया ये है झारखंड का। सोन महानदी दामोदर एवं गोदावरी में से कौन सी नदी घाटी गोंडवाना युगीन कोयला के भंडार की दृष्टि से सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? तो दामोदर घाटी जो है, दामोदर घाटी, ये दामोदर घाटी कोयला भंडार के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। भूमिगत कोयला दहन होता है, ये कहाँ पे होता है? ये है झारखंड में, है ना। भूमिगत कोयला का जो दहन है वो झारखंड में किया जाता है। भारत में कोयला नियंत्रक संगठन की भूमिका क्या है? तो देखिए इसकी भूमिका क्या क्या है। यह कोयला युक्त क्षेत्रों के अधिग्रहण के संबंध में सरकार की अधिसूचना के प्रति किसी आपत्ति का अनुसरण करता है और दूसरा है कि यह सुनिश्चित करता है कि कोयला खनन कंपनियां विहित समय में अंतिम उपभोक्ताओं को कोयला वितरण करें। अब देखिए हमारे पास ये संसाधनों में से, ऊर्जा संसाधनों में से पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस है।
तो देखिए पेट्रोलियम और प्राकृतिक जो गैस हैं ये भी कैसे हैं, जीवाश्म ईंधन ही है, क्योंकि ये भी इसी तरह से जीवाश्मों से बने हुए हैं। तो भारत में सबसे पुराना जो तेल का भंडार या तेल शोधन इकाई है वो है फ्रेंड्स डिगबोई में, है ना, डिगबोई। और डिगबोई कहाँ पे है? असम में है। भारत में पेट्रोलियम का अग्रण जो अग्रणी उत्पादक राज्य है वो है राजस्थान, और राजस्थान अभी भी काफ़ी ज़्यादा जो पेट्रोलियम है उसका उत्पादन कर रहा है। अब देखिए ये जो राज्यों की बात है फ्रेंड्स, तो ये मतलब तटीय क्षेत्र वाला है, मतलब अपतटीय अगर जो भाग की बात करें हम तो वो वाले जो भाग अपतटीय है वो क्षेत्र में सबसे ज़्यादा तेल उत्पादित होता है। लेकिन अगर हम राज्यों की बात करने लगते हैं अपतटीय को छोड़ के, तब यहाँ पर जो राजस्थान है ये ज़्यादा मात्रा में पेट्रोलियम उत्पादित करता है। अंकलेश्वर प्रसिद्ध है किसके लिए? पेट्रोल के भंडार के लिए, पेट्रोलियम भंडार के लिए अंकलेश्वर जो है वो प्रसिद्ध है। लुनेज पेट्रोल उत्पादन क्षेत्र कहाँ पे है? ये है गुजरात में। और नौ ग्राम तेल क्षेत्र स्थित है गुजरात में। भारत में सर्वप्रथम खनिज तेल का कुआं खोदा गया था माकुम में। फिर से देखिए यहाँ पर थोड़ा देख लीजिए, लुनेज पेट्रोलियम उत्पादक क्षेत्र जो है ये कहाँ का है? गुजरात का है। और नौग्राम क्षेत्र जो भी है ये भी क्या है? ये गुजरात का है। आंध्र प्रदेश में अवस्थित तेल परिशोधनशाला है। तेल परिशोधन जिसको हम रिफाइनरी कहते हैं, तो आंध्र प्रदेश में कौन सी रिफाइनरी यहाँ पर है? विशाखापट्टनम तेल शोध केंद्र। हल्दिया, डिगबोई, कोयली तथा मथुरा में से भारत की सबसे पुरानी तेल शोधन इकाई कौन सी है? तो यह है देखिए डिगबोई। डिगबोई में तेल शोधन का कार्य बहुत पहले समय से सबसे पुराना जो तेल शोधन इकाई है वो यही है डिगबोई की। पनागुड़ी ये तमिलनाडु का क्षेत्र है और ये किसके लिए प्रसिद्ध है? ये है पवन चक्कियों एवं इसरो रॉकेट इंजन प्लांट के लिए प्रसिद्ध है। तो पनागुड़ी जो है तमिलनाडु का क्षेत्र है, यहाँ पर पवन चक्कियाँ भी लगाई गई हैं और इसके साथ साथ में जो रॉकेट इसरो का जो रॉकेट इंजन प्लांट है वो भी यहीं पर स्थित है पनागुड़ी में। भारत में सर्वप्रथम तेल ऊर्जा का संकट प्रारंभ हुआ, तो तेल ऊर्जा का संकट जो है 1970 और 1980 के दौरान पे तेल का संकट आया था। देखिए हम चूंकि तेल हमारे यहाँ इतना ज़्यादा उत्पादित नहीं होता भारत में, इसलिए हमें क्या करना पड़ता है कि बाहर से आयात करना पड़ता है। और अगर बाहर उथल पुथल ज़्यादा होती है तो तेल में क्या हो जाती है कि कमी हो जाती है, क्योंकि आयात करने में फिर कठिनाई होने लगती है। एक तरफ देखिए यहाँ पर तेल शोधनशालाएँ दी गई हैं, दूसरी तरफ राज्य दिया गया है। तो हल्दिया, हल्दिया तेल शोधनशाला रिफाइनरी कहाँ की है? ये है पश्चिम बंगाल की। जामनगर गुजरात में है, कोच्चि केरल में है और नुमालीगढ़ जो है ये असम में है। पुनः देखिए हल्दिया पश्चिम बंगाल, जामनगर गुजरात, कोच्चि केरल का और नुमालीगढ़ असम की रिफाइनरी है। देखिए फिर से यहाँ पर दिया गया है कि तातीपाका, तो तातीपाका तेल शोधनशाला यानी कि रिफाइनरी ये आंध्र प्रदेश में है, है ना, तातीपाका आंध्र प्रदेश। और कोयली गुजरात का है, बरौनी जो है ये बिहार का है। तातीपाका आंध्र प्रदेश, कोयली गुजरात, बरौनी बिहार। और देखिए तेल शोधनशालाएँ जो है कि नून माटी है ना, नून माटी। फ्रेंड्स देखिए एक बात और है, इसमें बहुत ज़्यादा आपको तथ्य ही तथ्य नज़र आ रहे होंगे और वो उतनी जल्दी दिमाग को पचता नहीं है, लेकिन सही बात तो ये है कि एग्ज़ाम में यही तथ्य हमें रटने ही पड़ेंगे, याद ही करने पड़ेंगे, तभी हम अच्छे से एग्ज़ाम कर पाएंगे, क्योंकि यही एग्ज़ाम में सीधे सीधे पूछे ही जाते हैं और इसका उत्तर हमें देना ही होगा यदि हम सिलेक्शन चाहते हैं तो। देखिए यहाँ पे नूना माटी असम का है, मंगलौर जो है कर्नाटक का है, पानीपत जो है ये हरियाणा का। नून माटी असम, मंगलौर कर्नाटक, पानीपत हरियाणा। यहाँ पर देखिए फिर से हमें सुमेलित करना है कि बीना में एक जो तेल शोधनशाला है वो किसके द्वारा बनाई गई है, तो बीपीसीएल के द्वारा बनाई गई है। तातीपाका आंध्र प्रदेश में है और ओएनजीसी की जो है ये शोधनशाला है। डिगबोई असम में है और आईओसीएल के द्वारा ये स्थापित की गई है। कोयली गुजरात में है और आईओसीएल के द्वारा ये स्थापित की गई है। तो यहाँ पर देखिए एक चीज़ इनका सीधे सीधे यही पूछ सकता है कि बीना कहाँ पे है, तो छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश में है बीना मध्य प्रदेश, और तातीपाका आंध्र प्रदेश, डिगबोई असम और कोयली जो है ये गुजरात में है। मंगला भाग्यम शक्ति एवं ऐश्वर्या हैं, तो ये क्या है देखिए कि बाड़मेर सांचोर बेसिन में खोजे गए तेल के क्षेत्र हैं ये मंगला भाग्यम और शक्ति एवं ऐश्वर्या। चौदह N E M P block, one J V block और टू नॉमिनेशन ब्लॉक एवं four B four C B M block संबंधित हैं। तो ये किससे संबंधित है, ये हैं पेट्रोलियम अन्वेषण से। पेट्रोलियम अन्वेषण के क्षेत्र जो हैं यहाँ पर ये कुछ दिए गए हैं। हाइड्रोजन विजन ये क्या है, दो हाइड्रोजन विजन 2025 संबंधित है किससे, petroleum utpadan के भंडारण से। petroleum utpadan के भंडारण के लिए हम आ, कोशिश ये कर रहे हैं कि यहाँ पर भंडारण भी हो जाए, तो जब क्राइसिस होती है किसी तरह की तो हम उसका उपयोग यहाँ पर कर पाएंगे। कोयली, नूनामाटी, हटिया तथा बरौनी में से कहाँ तेल शोधन कारखाना नहीं है, तो हटिया में तेल शोधन कारखाना नहीं है। बाकी यहाँ पर देखिए कोयली, नूनमाटी और बरौनी यहाँ पर तेल शोधन खा यानी कि रिफाइनरी जो है यहाँ पर लगी हुई है। भारत में तेल अन्वेषण का कार्य किया जाता है तो ऑयल इंडिया लिमिटेड एवं ओएनजीसी द्वारा तेल का जो अन्वेषण है वो किया जाता है। देखिए भारत में ही नहीं बल्कि भारत से बाहर भी तेल के शोधन के लिए या तेल की खोज के लिए कई चीज़ें हम लाते हैं ताकि बाहर भी हम तेल का जो है वो खोज कर सकें और उससे हमारा रिवेन्यू जो है वो काफ़ी जनरेट होता है। एच बी जे पाइपलाइन द्वारा प्राकृतिक गैस का परिवहन होता है, तो ये होता है किसमें, दक्षिण बेसिन में। तो दक्षिण बेसिन से एक पाइपलाइन जोड़ी गई है जिसको हम जे एच बी जे पाइपलाइन कहते हैं और इससे प्राकृतिक गैस का हम क्या करते हैं कि एक जगह से दूसरी जगह इसको ले जाते हैं, ट्रांसफ़र करते हैं। Hazira, Bijapur, Jagdishpur, H B J, देखिए ये एच बी जे जो है यहाँ पर दिया गया था, एच बी जे, ये क्या है, हजीरा, बीजापुर और जगदीशपुर गैस पाइपलाइन निर्मित की गई है। तो ये किसके द्वारा निर्मित की गई है, Gas Authority of India Limited. Gas Authority of India Limited द्वारा H B J gas pipeline निर्मित की गई है। भारत में अधिकांश प्राकृतिक गैस का उत्पादन किया जाता है, तो मुंबई हाई, मुंबई हाई से प्राकृतिक गैस का उत्पादन किया जाता है और मुंबई हाई से ही पेट्रोलियम का भी उत्पादन बहुत ज़्यादा मात्रा में किया जाता है। ये जो है ये हमारा जो अरब सागर है वहाँ पर स्थित ये एक काफ़ी बड़ा तेल का शोधन का और इसके साथ तेल निकालने का एक जगह है जहाँ से हम तेल काफ़ी ज़्यादा मात्रा में निकालते हैं। तेल को देश को कच्चे तेल की आपूर्ति में रुकावट से पृथक करने हेतु भारत ने India Strategic Petroleum Reserve Limited की स्थापना की है। इस हेतु वह किन तीन स्थानों पर भूमिगत स्टोरेज का निर्माण करेगा? तो देखिए विशाखापट्टनम, मंगलौर और पादुर। यहाँ पर हम तेल का क्या करेंगे कि भंडार करेंगे, जिससे कि बाहर से तेल हम ला के भंडारित कर लेंगे और जब हमें आवश्यकता होगी और कुछ विपरीत परिस्थितियाँ होंगी तो वहाँ पर हम इसका उपयोग कर लेंगे आसानी से। मुंबई हाई तेल क्षेत्र मुंबई तल से दूर है। तो देखिए मुंबई हाई वाला जो क्षेत्र है ना, ये जो तट है हमारा मुंबई का, इससे 160 किलोमीटर जब हम जाते हैं अरब सागर में, तब वहाँ पर हमें ये मिलता है और वहीं पर हमने इसको कुएं बना रखे हैं और वहीं से तेल को हम क्या करते हैं, निकालते हैं। प्राकृतिक गैस भी यहाँ से काफ़ी ज़्यादा मात्रा में हम निकालते हैं। के जी डी सिक्स बेसिन में जो अप्रैल 2009 में दो हज़ार नौ से लगातार चर्चा में रहा है, तो ये भारी मात्रा में यहाँ पर क्या है, गैस है। यानी कि के जी डी बेसिन जो है, तो ये बेसिन वहाँ पर गैस के लिए, यानी कि प्राकृतिक गैस ज़्यादा है वहाँ पे, इसके लिए चर्चा में रहा है। भारत के वह क्षेत्र जिसमें सेल गैस के संसाधन पाए जाते हैं तो वो है कैम्बे बेसिन, कावेरी बेसिन और गोदावरी बेसिन। तो ये देखिए वही जो हमने वहाँ पर देखा था, तो ये जो बेसिन है कैम्बे बेसिन, कावेरी बेसिन और कृष्णा बेसिन, ये भारत में जो गैस के हैं काफ़ी बड़े भंडार हैं जिनका हम भविष्य में उपयोग कर सकते हैं। कोयला, कोयला, लकड़ी, डीजल एवं पेट्रोल में से जीवाश्म ईंधन नहीं है।
तो यहाँ पर लकड़ी जो है वो जीवाश्म ईंधन नहीं है, बाकी कोयला, डीजल, पेट्रोल ये सब जीवाश्म ईंधन है। भारत में सबसे बड़ी तेल शोधनशाला कहाँ पे है? जी जामनगर में ये स्थित है, जहाँ पर बहुत बड़, मतलब ये बड़ी बहुत बड़ी रिफाइनरी है वहाँ पर। पाइपलाइन परिवहनों का उनकी लंबाई के अनुसार घटता क्रम कौन सा है? तो पाइपलाइन के हिसाब से देखें तो यहाँ पर हजीरा बीजापुर जगदीशपुर यानी कि एच बी जे, इसके साथ में जो इससे छोटी है वो है सलाया कोयली मथुरा, और फिर इससे जो छोटी है वो है जामनगर लोजी जो कि एलपीजी कंपनी द्वारा बनवाई बनाई गई है, और इसके बाद जो इससे छोटी है वो है कांडला भटिंडा पाइपलाइन। तो ये इस प्रकार से इनका पाइपलाइनों का लंबाई से घटता हुआ क्रम है। तो I hope friends आपको काफ़ी ज़्यादा तथ्य इसमें मिले होंगे और ये उपयोगी भी बहुत ज़्यादा हैं, तो इन्हें आप सुन के भी याद कर सकते हैं, पढ़ के भी याद कर सकते हैं। तो इनको आप याद ज़रूर करें ताकि ये एग्ज़ाम में आप इनको अच्छे से हल कर सकें। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.